हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LearnIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे topic three sports and nutrition का। इंडिया और पूरे वर्ल्ड में ही बहुत सारी गलत फहमियाँ डाइटिंग को लेके होती है। मतलब कि बहुत सारों को जानकारी ही नहीं होती कि डाइटिंग के अंदर बेसिकली किया क्या जाता है। बहुत सारे लोग बहुत सारे डिफरेंट टेक्निक्स को यूज़ करते हैं वजन घटाने के लिए, जैसे कि डाइटिंग पिल्स को लेते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, फास्ट करते हैं, भूखे रहते हैं, कैलोरीज जो उनको बेसिक मिलनी चाहिए उसके कंजप्शन को कट ऑफ कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, कम कर देते हैं बहुत ही ज़्यादा, और एक्सरसाइज पे जाते हैं। तो इसमें से कुछ जो गलत फहमियाँ हैं, पिटफॉल्स के कुछ नुकसान हैं डाइटिंग के, तो उसको हम पहले पढ़ेंगे इस पूरे टॉपिक के अंदर, जिसका नाम है द पिटफॉल्स ऑफ डाइटिंग। यहाँ पर पिटफॉल का सिर्फ एक ही मतलब है, वो है नुकसान, कि डाइटिंग के नुकसान क्या है। तो पहली बात करते हैं तो टॉपिक आता है ईटिंग टू लिटिल। मतलब जो एक व्यक्ति को नॉर्मल कैलोरी इंटेक करना चाहिए 3000 से लेकर 3500 तक का, उसको वो ड्रास्टिकली कट ऑफ कर देता है, मतलब कम कर देता है। तो लगभग वो 1500 से 1800 यानी 1500 टू 1800 कैलोरीज दिन की लेता है, जो कि बॉडी के अंदर डेली रिक्वायरमेंट्स के लिए इनफ नहीं है। इसके कारण उसका वेट लॉस तो होता है, पर उस लॉस के कारण उसको हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी बहुत ज़्यादा आने लग जाती है। सेकेंड पॉइंट की बात करते हैं तो लिखा हुआ है मोर ड्रिंकिंग देन ईटिंग, यानी ज़्यादा पीने के सामान को यूज़ करना, खाने की चीज़ों को कम कर देना। इससे होता क्या है कि ड्रिंक्स यूज़ करने से, जैसे कि जूस पीना, सोडास का इस्तेमाल करना, टी कॉफ़ी को यूज़ करना, इन सब में carbohydrates यानी शुगर की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसके कारण अल्टीमेटली ये आगे जाके आपका वेट इंक्रीज ही करेंगे, डिक्रीज नहीं करेंगे। थर्ड पॉइंट है स्कीपिंग मील्स, मतलब खाने को, जैसे कि लंच, ब्रेकफास्ट हो, डिनर हो, खाना हो, कोई से भी टाइप का मील हो, उसको आप रिड्यूस कर दोगे। अगर रिड्यूस कर दोगे तो आपका जो मेटाबॉलिक रेट है, मतलब बॉडी जिस चीज़ से डिपेंडेंट है, वो अपनी डिपेंडेंसी उससे हटाना चालू करेगी। इस टाइम पे बॉडी क्या करेगी, अपनी एनर्जी को कंजर्व करना चालू करेगी। और जब भी आप खाने को थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में खा लोगे तो बॉडी उसको लेना चालू कर देगी वापस से, और ज़्यादा अमाउंट में लेना चालू कर देगी। नेक्स्ट पॉइंट आता है intake of labelled food. Labelled food का मतलब है कि आप जब भी मार्केट में जाते हैं तो वहाँ पर लिखा हुआ आता है low fat, low sugar, low calories, skimmed milk. तो हम क्या करते हैं, इनके छलावे में आते हैं और होता इसके अंदर कुछ भी नहीं है देखा जाए तो, पर जब हम इसको कंजर्व करते हैं तो ऑब्वियसली हमको लगता है कि इसमें तो सब चीज़ कम है तो हम इसका ज़्यादा इस्तेमाल करें।
तो ऐसा होता क्या है कि आप जब एग्जाम्पल लेते हैं कि चाय के अंदर कुछ चीज़ मिलाते हैं तो आप चाय का जो कंजप्शन है हमेशा क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, क्योंकि आप क्या कर रहे हैं ये समझ रहे हैं कि उसके अंदर फैट कम है, शुगर कम है, कैलोरीज कम है, तो मैं थोड़ा ज़्यादा भी ले लूँगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लास्ट टॉपिक आता है नॉट परफॉर्मिंग एक्सरसाइजेस, मतलब आप डाइटिंग कर रहे हैं, आप सब चीज़ कर रहे हैं, आप सब चीज़ का ध्यान रख रहे हैं, पर आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो ऑब्वियसली आपकी बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म ड्रास्टिकली क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, लेवल डाउन हो जाएगा। अगर लेवल डाउन हो जाएगा तो आपकी डाइटिंग करने का कोई मतलब नहीं रहेगा, इनफेक्टिव हो जाएगी, मतलब कोई वर्क ये नहीं करेगी आपकी बॉडी के अंदर। तो अब हम बात करते हैं foodintolerance के बारे में। अब foodintolerance है क्या कि हमारी बॉडी का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो कभी-कभी किसी एक स्पेशल या बोलते हैं कि किसी-किसी सर्टन एलिमेंट्स को या पदार्थों को हमारी बॉडी के अंदर क्या नहीं कर सकता, एक्सेप्ट नहीं करता है या प्रॉपरली डाइजेस्ट या प्रोसेस नहीं कर सकता। ऐसे फूड को जो हम लेते हैं और हमको कुछ रिएक्शंस होते हैं, एलर्जीज होती है, और अगर हमको वो फूड सूट नहीं करता तो हम इस चीज़ को बोलते हैं foodintolerance, मतलब हमको फूड टॉलरेट नहीं होता है। नेक्स्ट, ये बेसिकली तो बहुत ही कॉमन बात है कि कभी आपको क्या होता है, foodintolerance होता है। जैसे कभी-कभी आप दूध पीते हैं तो किसी-किसी को एसिडिटी होती है, पर बहुत सारों को एसिडिटी नहीं होती क्योंकि उनको दूध से क्या है, intolerance नहीं है, और किसी-किसी को intolerance हो जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं, बेसिकली intolerance और एलर्जी दोनों डिफरेंट है, पर इनके जो सिम्टम्स होते हैं, लक्षण होते हैं, वो बिल्कुल ही कॉमन होते हैं। देखा जाए तो जो एलर्जी है वो बहुत ही जल्दी आती है, एकदम से एलर्जी हो जाती है और बहुत सीरियस कंडीशन में भी कभी-कभी एलर्जी हो जाती है। पर जब हम बात करते हैं foodintolerance की तो उसके कुछ फीचर्स हैं। पहला ये है कि बेसिकली foodintolerance बहुत ही धीरे-धीरे आता है। सेकंड, आप अगर कोई पर्टिकुलर फूड को ज़्यादा अमाउंट में खा लेते हो तो foodintolerance हो सकता है। और लास्ट, अगर आप किसी चीज़ को बहुत ही ऑफन खाते हो, मतलब कंटिन्यूस आप उसका जो इस्तेमाल है, यूज कंजप्शन है, वो बहुत जल्दी रखते हो, एक वीक में बहुत बार खाते हो उसको, तो भी हो सकता है कि आपको वो फूड क्या करने लग जाए, इंटॉलरेंट होने लग जाए। और इस टॉपिक को बोलते हैं foodintolerance. अब हम बात करते हैं कॉजेज़ और मैनेजमेंट के बारे में foodintolerance के। तो पहला ये है कि बॉडी के अंदर जो एंजाइम्स प्रेजेंट होती है, जो कि क्या करती है, फूड को और एलिमेंट्स को तोड़ती है, ब्रेक डाउन करती है छोटे-छोटे पार्टिकल्स के अंदर। अगर वो एंजाइम्स के अंदर या तो है ही नहीं या तो इनएक्टिव कंडीशन में है तो ये प्रॉब्लम आ सकती है foodintolerance की। कभी-कभी क्या होता है, ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है foodintolerance का, ये बॉडी खुद ही अंदर से क्रिएट कर सकती है। कभी-कभी ये diet से रिलेटेड भी होता है, कभी हम कुछ चीज़ diet को स्पेशल बनाते हैं और उसके अंदर कुछ ऐसा सब्सटेंस को यूज़ करते हैं जो बॉडी के अंदर इम्प-, वो टॉलरेट नहीं करेगा, उसके कारण भी आपको ये कॉज हो सकता है। और लास्ट आता है ड्यू टू इलनेस, मतलब अगर आप पहले से बीमार हैं या आपको कोई बीमारी है जिसके कारण से आप फूड को इंटॉलरेट या टॉलरेट नहीं कर पा रहे हैं तो इसके कारण भी foodintolerance हो सकता है। नेक्स्ट आता है मैनेजमेंट, इसको कैसे मैनेज करें। या तो आप अपनी diet के अंदर कुछ चेंजेस करें, या तो आप कुछ स्पेशल थेरेपीज ले सकते हैं जिससे आप ये सब चीज़ को इरेडिकेट कर सकते हैं या हटा सकते हैं। पहला है fructose intolerance therapy, lactose intolerance therapy और हिस्टामिन intolerance थेरेपी। इसको अप्लाई करके आपको या इसको यूज़ करके आप भी क्या कर सकते हैं, इस foodintolerance से बच सकते हैं। अब हम मूव कर रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में, जिसको बोलते हैं myth अबाउट फूड। मतलब खाने को लेके हमारी क्या गलत फहमियाँ हैं। myth का मतलब गलत फहमियाँ ही होता है। इंडिया लो या पूरा वर्ल्ड लो, यहाँ पर हम खाने को क्या करते हैं, बहुत सारे myth से लेकर जोड़ते हैं। मतलब कुछ गलत फहमियाँ हमको खाने के बारे में है जो ऑल ओवर वर्ल्ड बहुत ही प्रचलित है, जिस पर लोगों को कंफ्यूज क्या करता है कि हमको कौन सी चीज़ कब, कहाँ, कैसे और कितनी खानी चाहिए। वहीं पे हमें ये जो जितनी भी गलत फहमियाँ हैं इस पे भरोसा इसलिए भी हो जाता है क्योंकि हम डे टू डे लाइफ में इसको यूज़ करते हैं। पर क्योंकि अब साइंस ने क्या करा है, बहुत ही ज़्यादा एडवांस डेवलपमेंट खा है और हमारे पास सारी की सारी साइंटिफिक नॉलेज प्रेजेंट है, तो हम इन मिथ्स को आसानी से क्रेडिबल कर सकते हैं या तोड़ सकते हैं। तो पहली बात करते हैं कि हमारी सोसाइटी के अंदर जितने भी एक myth है या जिसको बोलते हैं कि कुछ गलत फहमियाँ हैं खाने को रिलेटेड, उसके बारे में हम बात करते हैं। पहला तो ये है कि आलू हमको मोटा करता है। सेकंड, अगर हम फैट फ्री प्रोडक्ट को यूज़ करेंगे तो हमारा वजन कम हो जाएगा। अंडा मत खाओ क्योंकि उससे क्या होगा, कोलेस्ट्रॉल लेवल इंक्रीज हो जाएगा। पानी ज़्यादा पियोगे अगर खाने के साथ तो मोटे हो जाओगे। दूध के और मछली साथ में मत खाओ क्योंकि ये क्या करेगा, आपके शरीर पे सफ़ेद दाग देगा। अपने आप को भूखा रखो जिससे कि वेट लॉस अपने आप ही हो जाएगा। और लास्ट में आता है कि अगर आप एक्सरसाइज करोगे तो आपको ऑब्वियसली आपकी एनर्जी यूज़ होगी, और अगर एनर्जी यूज़ होगी तो आपको वापस भूख लगेगी और आप वापस से खाना खाओगे। तो इससे अच्छा है कि हम एक्सरसाइज ही ना करें, तो खाना भी नहीं खवाएगा और हम पतले भी हो जाएंगे। ये कुछ सोसाइटी में प्रचलित क्या है, myth प्रेजेंट है हमारे दुनिया के अंदर। तो अब हम बात करते हैं, कुछ myth को तोड़ते हैं या उनके बारे में साइंटिफिक नॉलेज लेके बात करते हैं कि ये सही है या गलत है, यानी कुछ गलत फहमियों को दूर करते हैं। पहला टॉपिक ये है कि अंडे के अंदर कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसको अवॉइड करो, ऐसा नहीं करना है। क्यों? क्योंकि अंडा एक बहुत ही अच्छा सोर्स ऑफ फूड है, आपकी हेल्थ को बेटर करेगा। इसके अंदर बहुत सारे डिफरेंट काइंड के न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं जो डेली रिक्वायरमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट है। कोलेस्ट्रॉल का भी डेली रिक्वायरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप एक अंडा एक दिन में खाते हैं या एक यू दिन का यूजेज करके लेते हैं तो कोलेस्ट्रॉल लेवल आपका इंक्रीज बिल्कुल नहीं होगा और कोलेस्ट्रॉल लेवल में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर उसकी मात्रा आप ज़्यादा कर दोगे तो ऑब्वियसली किसी भी चीज़ का एक्स्ट्रा यूज़ करना आपकी बॉडी के लिए हार्मफुल होगा।
नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आप सेकंड टॉपिक की बात करो तो वहाँ लिखा है drinking while eating makes you fat. इसका मतलब ये है कि पानी पियो खाते समय आप मोटे हो जाओगे। तो ये भी क्या है, एक बिल्कुल myth है या गलत फहमी है। अब बहुत सारे लोग ये जानते हैं जो नाइन्थ टेंथ से पास होकर जिसको डाइजेस्टिव जूसेस के बारे में पता है, वो सब भी ये सोचते हैं कि अगर मैं पानी पी लूँगा तो ऑब्वियसली मेरे स्टमक के अंदर जो एसिड है, जो एंजाइम्स है, वो डाइल्यूट हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं होता है, और जिसके कारण मेरा जो मेटाबॉलिक रेट है, जो एब्जॉर्प्शन का रेट है, वो कम हो जाएगा, जिसके कारण मेरा फैट जो है वो क्या हो जाएगा, मेरी बॉडी के अंदर इकट्ठा हो जाएगा। तो ये पूरा का पूरा क्या है, myth है, गलत फहमी है। आप आसानी से खाने के समय पानी को यूज़ कर सकते हैं। कुछ और myth के बारे में बात करते हैं और उसको बस्ट करते हैं। तो पहला है लो फैट खाएं कि नो फैट खाएं हमारी diet के अंदर। तो बेसिकली बॉडी को एनर्जी बनाने के लिए, टिश्यू रिपेयर करने के लिए और चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, मतलब vitamin A D E के को ट्रांसफ़र करने के लिए फैट की रिक्वायरमेंट होती है। तो हम फैट को कट ऑफ तो नहीं कर सकते, हाँ उसका कंजप्शन जरूर लो कर सकते हैं हम। सेकंड ये है कि क्रैश डाइटिंग और फास्टिंग से हमको ज़्यादा वजन लूज़ होगा क्या, या बहुत जल्दी लूज़ होगा क्या? तो ऐसा नहीं है। देखा जाए तो शॉर्ट टर्म में अगर आप क्रैश डाइटिंग करते हैं या फास्टिंग करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आता है और आपका वेट लॉस हो जाता है, पर अल्टीमेटली आगे जाके आपका वेट कंट्रोल नहीं रख रह पाएगा या लॉस नहीं रह पाएगा जैसे ही आप अपनी diet नॉर्मल करेंगे, क्योंकि हम हमेशा के लिए डाइटिंग या फास्टिंग नहीं कर सकते हैं। अगर आप धीरे धीरे ग्रेजुअल लूज़ करते हैं, लॉन्ग टर्म के अंदर आप अगर डाइटिंग करते हैं धीरे धीरे कुछ चेंजेस लाके, तो ही जाके हमको ये क्या करेगी, बेनिफिट देगी। अब कभी-कभी हम क्रैश डाइटिंग या फास्ट डाइटिंग करते हैं तो हमारा फैट तो रिमूव हो जाता है उस टाइम पे, पर हमारा जो मसल मास है, जिसको बोलते हैं लीन मसल मास, मतलब जो हमारी मसल्स है, वाइट मसल्स हैं, वो ख़त्म होने लग जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं, एक और myth यह है कि रात को, रात को लेट खाना खाने से भी क्या मोटापा बढ़ता है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। खाना कितनी बजे खाना है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, पर एक टाइम टेबल बनाने से बॉडी उसके अकॉर्डिंग सूट हो जाती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आता है हमारा टॉपिक कि फैट मिल्क लो फैट खाएं या स्किम्ड खाएं, या अगर हम ऐसा मिल्क लेते हैं जिसमें calcium कम है, मतलब लो फैट मिल्क के अंदर calcium ज़्यादा होता है कि फैट मिल्क के अंदर calcium ज़्यादा होता है। तो बेसिकली आप स्किम्ड या सेमी स्किम्ड, मतलब जो आप उबाल लेते हो उसमें जो क्रीमीपना हटा देते हो, उसके बाद जो मिल्क बचता है उसके अंदर calcium पार्ट ज़्यादा होता है। मतलब जो लिक्विड मटेरियल होता है, मतलब वाटरी मटेरियल के अंदर आपका calcium हमेशा दूध के अंदर ज़्यादा होगा और वहीं पे क्रीमी पार्ट के अंदर आपको सिर्फ फैट ही मिलेगा, उसके अलावा कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं मिलेगी। नेक्स्ट आता है वेजिटेरियन लोग बॉडी बिल्डिंग नहीं कर सकते, मतलब मसल्स गेन नहीं कर सकते। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, उनको सिर्फ अपना खाने के अंदर कुछ बदलाव लाने पड़ेंगे। जैसे कि जिस चीज़ के अंदर प्रोटीन के कंजप्शन ज़्यादा हो या यूज मटेरियल ज़्यादा हो, प्रोटीन का मात्रा ज़्यादा हो, वो वाली चीज़ें अगर वो यूज़ करेंगे या कंजप्ट करेंगे तो उनकी बॉडी बिल्ड होगी ऑब्वियसली। एग्जाम्पल लेते हैं, चीज़ खा सकते हैं, वो नट्स ले सकते हैं, दाल ले सकते हैं बहुत सारी, जिससे उनका प्रोटीन की कंजप्शन अच्छी होगी, जिसके कारण उनकी मसल बिल्ड होगी। नेक्स्ट बात करते हैं, हेल्दी फूड बहुत एक्सपेंसिव है। हाँ वो तो है, पर देखा जाए तो टिंड मटेरियल का मतलब या जो डब्बे में आते हैं, जो पैक्ड मटेरियल आता है, उसको ही हम क्या समझते हैं कि वो हेल्दी फूड है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो मटेरियल पैकेज मटेरियल है तो ऑब्वियसली एक्सपेंस तो बढ़ेगा ही पैकेज मटेरियल का, पर अब लोकल मटेरियल या सीजनल जो भी फूड आता है हर सीज़न में, उसको भी अगर हम यूज़ करें तो वो बिल्कुल इनएक्सपेंसिव होगा, आपके पैसों पे ज़्यादा भार नहीं पड़ेगा। आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LearnIT पे आपके लिए इजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.